Hello friends, welcome to our channel. आज हमने हमारा 5000 सब्सक्राइबर्स का मार्क टच कर लिया है। Thank you so much कि आपने हमें अभी तक इतना सपोर्ट दिया है और बहुत ही कम टाइम में हमें फिर से एक और माइलस्टोन में पहुंचा दिया है। मेरा हमेशा से ये कोशिश रहा है कि जब भी कोई व्यूअर हमारा वीडियो देखते हैं तो वो जो भी टाइम हमारे वीडियो में स्पेंड करते हैं उतना टाइम का उनको प्रॉपर वैल्यू मिले और वो हमारे वीडियो से कुछ ना कुछ लर्निंग लेके जाएं। और आगे भी मैं अपना ये कोशिश जारी रखूँगी। और आपने देखा ही होगा आज मार्केट में थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आया है। जैसा कि मैं एक दो महीने से बोलती आ रही हूँ, मार्केट थोड़ा सा वोलेटाइल ही चल रहा है और हो सकता है ये पूरा जो इलेक्शन का टाइम है इस बीच मार्केट वोलेटाइल ही रहे। तो ये सब सिचुएशन में पैनिक नहीं करना है। और ऐसे में मेरा स्ट्रेटेजी क्या रहता है मैं आपको बता देती हूँ। मैं कोशिश करती हूँ कि मेरा पोजीशन लाइट रखूँ और अगर कोई स्टॉक्स में मेरे प्रॉफिट अच्छे बन गए हैं तो मैं उसमें अपना प्रॉफिट बुकिंग कर लूँ। और मार्केट जब जब फॉल होता है या जब जब मार्केट में डिप आती है तो अगर कुछ स्टॉक्स को मैं बहुत समय से ट्रैक कर रही हूँ, वो सब मुझे करेक्शन में मिलता है, तो उस समय में वहाँ पे मैं थोड़ा-थोड़ा पोजीशन भी बनाती हूँ। ये मेरी स्ट्रेटजी है। चलिए एक और चीज़ मैं दिखाती हूँ। और ऐसे मार्केट सिचुएशन में भी हमने कल एक स्टॉक डिस्कस किया था, एक्साइड इंडस्ट्रीज। चलिए उसको देख लेते हैं। ये स्टॉक में मेरा हाई ब्रेक पे एंट्री प्लान था, तो हमारे बाइंग प्राइस से स्टॉक में ऑलरेडी तीन साढ़े तीन परसेंट का मूव आया था। उसके बाद थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग भी हुआ है, लेकिन आज का वॉल्यूम अच्छा है तो मुझे अभी एक्सपेक्टेशन है कि स्टॉक हमारा ये जो टारगेट है दस परसेंट का, ये भी अचीव कर लेगा। हमारा एक और स्टॉक था फिनोलेक्स केबल्स। ये स्टॉक को हमने हमारे वीकली ब्रेकआउट स्टॉक में डिस्कस किया था और यहाँ पे आ, मेरा एक्चुअली मार्केट कंडीशन को नज़र में रख के सीएमपी पे ही बाय करने का प्लान था। तो हमारे बाइंग प्राइस से स्टॉक कल ही अराउंड पंद्रह परसेंट का मूव दिया था और उसके बाद थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग भी आई थी स्टॉक में, लेकिन स्टॉक हमारे टारगेट के आसपास पहुंच गया था। लेकिन मुझे अब भी लग रहा है कि स्टॉक हमारे टारगेट को अचीव कर लेगा। ये स्टॉक को मैं कल अपडेट में बोलना भूल गई थी, लेकिन कुछ हमारे जो व्यूअर्स हैं उन्होंने हमें याद दिलाया। चलिए देख लेते हैं वो उसके बारे में क्या बोलना चाह रहे हैं। ये सर हैं, इनको फिनोलेक्स केबल का हमारा जो डिस्कशन हुआ इससे इनको भी थोड़ा फ़ायदा हुआ है। तो जान के अच्छा लगता है कि कुछ लोग हमारे डिस्कशन से कुछ बेनिफिट ले रहे हैं। ये सर हैं, ये भी बोल रहे हैं कि इनको डेढ़ हज़ार का प्रॉफिट हुआ है इंट्राडे में। इन्होंने स्टॉक का नाम तो स्पेसिफाई नहीं किया है, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये भी फिनोलेक्स के बारे में ही बात कर रहे हैं। और ये जो सर हैं ये हमारे पुराने व्यूअर हैं, ये हमें एनकरेज करते रहते हैं अपने कमेंट्स के माध्यम से। ये भी बता रहे हैं इनको भी पारस डिफेंस और फिनोलेक्स केबल में बहुत अच्छा प्रॉफिट मिला है। ऐसे ही आप हमें अपने कमेंट्स से एनकरेज करते रहिए और अपना सजेशंस भी हमारे साथ शेयर करिए कि हम हमारे चैनल को कैसे बेटर कर सकते हैं। चलिए अभी डिस्कस कर लेते हैं आज का स्टॉक। आज का हमारा पहला स्टॉक है कोरोमंडल इंटरनेशनल। अभी हम चार्ट के वीकली टाइम फ्रेम में हैं और हम देख सकते हैं स्टॉक कंटिन्यूअसली एक अप ट्रेंड में ही चल रहा है और अभी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे भी ट्रेड कर रहा है। चलिए अभी चार्ट को डेली टाइम फ्रेम में चेक कर लेते हैं। यहाँ पे अगर मैं एक जोन ड्रॉ करूँ तो हम देख सकते हैं स्टॉक ये जोन को रेजिस्टेंस की तरह ले रहा था और करीब पाँच छः महीने से इसी जोन में कंसोलिडेट कर रहा था। यहाँ पे अगर मैं एक आर्क ड्रॉ करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे लिए एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न भी बन रहा है और स्टॉक ने ये पैटर्न से ब्रेकआउट भी कर लिया है। ये जो लास्ट कैंडल बना है इससे स्टॉक में ब्रेकआउट हो गया है। जो लास्ट कैंडल बना है स्टॉक में, ये जो 1270 का लेवल था इससे स्टॉक में ब्रेकआउट हो गया है और हम देख सकते हैं वॉल्यूम भी अच्छा है स्टॉक में और आरएसआई भी 60 से ऊपर ही चल रहा है। चलिए अभी बात कर लेते हैं स्टॉक में एंट्री कैसे प्लान करें। तो हम ये स्टॉक को अभी क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि ऐसे वीक मार्केट में भी स्टॉक में ब्रेकआउट हुआ है, स्टॉक अपना ऑल टाइम हाई को टच किया है और एक कंटिन्यूअस अप ट्रेंड में भी चल रहा है। और अगर हम देखें तो आरएसआई और वॉल्यूम का सपोर्ट भी स्टॉक में दिख रहा है। तो अभी अगर मुझे यहाँ पे एंट्री करना हो तो ये जो 1300 का लेवल है, ये हाई अगर ब्रेक होता है तो मैं स्टॉक में थोड़ा क्वांटिटी में अपना एंट्री प्लान करूँगी, लेकिन मार्केट कंडीशन को ध्यान में रख के। और अगर स्टॉक में थोड़ा सा डिप मिलता है, स्टॉक ये जो 1270 का लेवल है इसके आसपास कहीं रिटेस्ट करता है, तो मैं फिर से क्वांटिटी यहाँ पे ऐड करूँगी। यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस इसी कैंडल के नीचे 1251 से थोड़ा नीचे मैं प्लान करूँगी। और अगर थोड़ा सा सेफ स्टॉप लॉस प्लान करना हो तो ये जो छोटा सा स्विंग बना है इसके नीचे भी एक और स्टॉप लॉस प्लान कर सकते हैं 1220 से थोड़ा नीचे। आप अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से अपना स्टॉप लॉस प्लान करें। अभी टारगेट की अगर बात करें, हम देख रहे हैं स्टॉक ऑल टाइम हाई के जोन में ट्रेड कर रहा है। यहाँ से टारगेट के लिए हम ये जो कंसोलिडेशन जोन है इसके डेप्थ को कंसिडर करेंगे और इसके लोएस्ट पॉइंट से रेजिस्टेंस तक एक प्राइस रेंज ड्रॉ करेंगे और इसको हम पुट कर देंगे रेजिस्टेंस के ऊपर। तो यहाँ पे 19% का एक मुझे टारगेट मिल रहा है 1517 के लेवल पे। लेकिन अगर मार्केट ऐसे ही रहा, थोड़ा वीक रहा, तो ये टारगेट अचीव होने में थोड़ा टाइम लग सकता है। तो ये स्टॉक को तो मैं थोड़ा लंबा टाइम के लिए होल्ड करने का प्लान कर रही हूँ, लेकिन कोई भी पॉइंट में स्टॉक अगर थोड़ा सा मूव कर लेता है, पाँच, चार पाँच परसेंट का मूव आपको मिल जाता है और आपको लगता है कि आपको यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए, तो आप बिल्कुल प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि swing trading के लिए चार पाँच परसेंट का प्रॉफिट भी एक बहुत ही अच्छा परसेंटेज होता है। और आपने देखा ही होगा, मैं जब यहाँ पे स्टॉक्स का डिस्कशन करती हूँ, मैं धन जो है ये प्लेटफॉर्म का यूज़ करती हूँ। तो धन जो है वो इंडिया का सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला और भरोसेमंद ब्रोकर है। ये आपको बहुत सारे यूनिक फीचर्स प्रोवाइड करता है, जैसे कि फास्ट स्कैल्पिंग इंटरफेस और ट्रेडिंग व्यू के साथ प्रीमियम कोलैबोरेशन। और जो फीमेल ट्रेडर्स हैं उनके लिए 50% का ब्रोकरेज में डिस्काउंट भी मिलता है, जो कि मैं भी अवेल करती हूँ। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उससे आप धन का अपना डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं और हमें सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए अभी देख लेते हैं हमारा आज का अगला स्टॉक। हमारा अगला स्टॉक है के एस बी। अभी हम लोग चार्ट के वीकली टाइम फ्रेम में हैं और हम देख सकते हैं स्टॉक एक कंटिन्यूअस अप ट्रेंड में चल रहा है और ये स्टॉक ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे मैंने एक जोन ड्रॉ किया है और आप देख सकते हैं स्टॉक में इस जोन से ब्रेकआउट के बाद स्टॉक थोड़ा देर अपमूव किया था और फिर वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आई थी और स्टॉक ने फिर से इसी जोन के ऊपर सपोर्ट लिया है और यहाँ पे एक बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न बनने के बाद स्टॉक में फिर से थोड़ा अपमूव आया है। और हमारा जो लास्ट कैंडल बना है ये एक हैमर कैंडल बना है जो कि एक बुलिश कैंडल है। यहाँ पे अगर मैं 40 डे ई एम ए प्लॉट करूँ, आप देख सकते हैं स्टॉक में 40 डे ई एम ए का सपोर्ट भी मिल रहा है। तो यहाँ तक तो हमें सारे पॉजिटिव्स दिख रहे हैं। तो यहाँ पे हम अगर नोटिस करेंगे स्टॉक में एक यहाँ पे डबल टॉप जैसा पैटर्न यहाँ हमें दिख रहा है और ये जो दूसरा हाई है ये वाला, ये इस हाई से नीचे बन रहा है। लेकिन ये डबल टॉप कब कंफर्म होगा? अगर ये डबल टॉप का नेकलाइन ब्रेक हो जाएगा, जो कि अभी नहीं हुआ है, इसलिए स्टॉक अभी ये जोन के ऊपर सपोर्ट ले रहा है। तो यहाँ पे हम एक छोटे स्टॉप लॉस के साथ हमारा ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे एंट्री कैसे प्लान करें। यहाँ पे मेरा एंट्री थोड़ा डिफरेंट है। देखिए यहाँ पे मैं एक ट्वेंटी डे ये में प्लॉट करूँगी तो हम क्या देख रहे हैं, स्टॉक जो है अभी ट्वेंटी डे ई एम ए को रेजिस्टेंस ले रहा है। तो ये जो 4600 का लेवल है, ये हाई अगर स्टॉक में ब्रेक होता है तो मैं अपना एंट्री प्लान करूँगी। तो मेरा स्टॉप लॉस 4400 के लेवल से थोड़ा नीचे रहेगा, मेरा टारगेट 4893 के लेवल पे रहेगा। और स्टॉक अगर ये हाई को टच कर लेता है और यहाँ पे सस्टेन करता है तो 5190 के लेवल पे भी एक और टारगेट मुझे मिल सकता है। हमारा अगला स्टॉक है फ्रॉग सेल्स आर्ट। आप देख सकते हैं स्टॉक में लिस्टिंग के बाद से ही स्टॉक इस जोन में कंसोलिडेट कर रहा था और रिसेंटली स्टॉक में ये पूरे जोन से ब्रेकआउट हो गया है। चलिए अभी स्टॉक को डेली टाइम फ्रेम में देख लेते हैं। देखिए डेली में और थोड़ा सा हमको क्लियर हो जाएगा, स्टॉक काफ़ी समय से इसी जोन में कंसोलिडेट कर रहा था और आज स्टॉक में ये पूरे जोन से ब्रेकआउट हुआ है। देखिए स्टॉक 311 के लेवल से ब्रेकआउट कर लिया है। अभी हम यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक में बहुत ही फास्ट अपमूव आया है यहाँ पे और इस लेवल से स्टॉक में ऑलमोस्ट 50-60% का एक हाइक हो गया है। तो यहाँ पे स्टॉक ने काफ़ी लंबे कंसोलिडेशन जोन से ब्रेकआउट किया है और हम देख सकते हैं वीक मार्केट सिचुएशन में भी ब्रेकआउट हुआ है। प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि स्टॉक में एक शार्प अपमूव आया है, तो हो सकता है स्टॉक में थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आए।
क्योंकि जिनको यहाँ पे ऑलरेडी 50-60 परसेंट का मूव मिल गया है वो अगर प्रॉफिट बुक कर लेते हैं तो ऑब्वियसली प्राइस थोड़ा नीचे आ जाएगा। इसलिए अगर यहाँ पे ये जो 321 का लेवल है वहाँ पे हम अगर एंट्री बनाते हैं तो थोड़े ही क्वांटिटी में एंट्री बनाना अच्छा रहेगा। लेकिन स्टॉक में थोड़ा सा डिप आता है और और ये जो 310 311 का लेवल है इसके आसपास कहीं फिर से स्टॉक मुझे मिलता है तो वो मेरे लिए एक बेटर प्राइस रहेगा स्टॉक में एंट्री करने के लिए। और उस केस में मेरा Stop loss 275 से थोड़ा नीचे रहेगा। यहाँ पे मैं एक और चीज़ बोलना चाहूँगी, जनरली ब्रेकआउट पे एंट्री करना थोड़ा सा रिस्की होता है, क्योंकि पहला बात तो ब्रेकआउट में थोड़ा सा Stop loss बड़ा रहता है और वहाँ पे एक चांस ये भी रहता है स्टॉक में थोड़ा सा मूव आने के बाद ब्रेकआउट फेल हो जाए, जिसको हम फेकआउट भी बोलते हैं। तो अगर आप ब्रेकआउट में एंट्री करने के लिए कंफर्टेबल नहीं है और थोड़ा सा कम रिस्क में अपना ट्रेड करना चाहते हैं तो आप रिटेस्ट के लिए भी वेट कर सकते हैं। अभी चलिए देख लेते हैं यहाँ पे टारगेट क्या रहेगा। टारगेट के लिए हम ये कंसोलिडेशन जोन के डेप्थ को कंसिडर करेंगे और ये प्राइस रेंज को हम पुट करेंगे रेजिस्टेंस के ऊपर। तो यहाँ पे हमें 58 परसेंट का एक टारगेट मिल रहा है 490 के लेवल पे। हमारा अगला स्टॉक है PCBL। अभी हम चार्ट के वीकली टाइम फ्रेम में हैं और हम देख सकते हैं स्टॉक के कंटिन्यूस अप ट्रेंड में ही चल रहा था। यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग हुई है, लेकिन स्टॉक अभी इस जोन में कंसोलिडेट कर रहा है और स्टॉक ये जो एक जोन है इस जोन में अभी सपोर्ट ले रहा है। अभी हम चार्ट के डेली टाइम फ्रेम में आ गए हैं और आप देख सकते हैं स्टॉक ये जो जोन हमने ड्रॉ किया है इसी जोन के ऊपर सपोर्ट ले रहा है और अभी इस जोन में कंसोलिडेट कर रहा है। यहाँ पे अगर मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूँ इस जगह से तो आप देख सकते हैं स्टॉक ये जो ट्रेंड लाइन है इसको एक रेजिस्टेंस की तरह ट्रीट कर रहा है, लेकिन यहाँ पे सपोर्ट के पास हमें एक हैमर कैंडल भी दिख रहा है। यहाँ पे अगर मैं 200 डे ईएमए प्लॉट करूँ तो आप देख सकते हैं स्टॉक को 200 डे ईएमए का सपोर्ट भी मिल रहा है। तो यहाँ पे स्टॉक को दो तरीके का सपोर्ट मिल रहा है, एक तो स्टॉक ये जो जोन है इसका सपोर्ट ले रहा है और स्टॉक में 200 डे ईएमए का सपोर्ट भी है। और यहाँ पे हमें एक बुलिश सिग्नल भी दिख रहा है जो कि लास्ट कैंडल हमारा बना है आज का, एक हैमर कैंडल बना है। तो यहाँ पे एक छोटा Stop loss को कंसिडर करके हम एक ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो अगर कल मार्केट का सिचुएशन अच्छा रहा तो स्टॉक में अगर 250 के लेवल का हाई ब्रेक होता है और स्टॉक सस्टेन करता है तो मैं अपना एंट्री प्लान करूँगी। उस केस में मुझे 270 के लेवल पे एक टारगेट यहाँ पे मिल जाएगा और मेरा Stop loss 240 से थोड़ा नीचे मैं प्लान करूँगी। और ये 270 का लेवल अगर अचीव हो जाता है स्टॉक में तो और आगे के लिए हम प्लान कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए ये लेवल से अगर स्टॉक नीचे चला जाता है तो यहाँ पे एक हेड एंड शोल्डर का पैटर्न भी मुझे नज़र आ रहा है। और स्टॉक अगर यहाँ से नीचे चला जाता है तो हेड एंड शोल्डर का पैटर्न जो है इसके नेकलाइन का भी ब्रेकडाउन हो जाएगा, तब स्टॉक कुछ देर के लिए बेरिश हो सकता है। तो ध्यान में रखिए, ये जो सारे स्टॉक हमने डिस्कस किया ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से हमने डिस्कस किया है। आप ये सारे स्टॉक्स को अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं और अपने प्रॉपर एनालिसिस के साथ इसमें अपना एंट्री प्लान कर सकते हैं। मेरी तरफ से कोई बाइंग या सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है। आपको हमारा आज का एनालिसिस कैसा लगा हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा और पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ऐसे ही और टेक्निकल एनालिसिस के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.